हेलो बच्चों, आज हम क्लास फोर्थ की हिंदी का पाठ जैसा सवाल वैसा जवाब के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बादशाह अकबर अपने मंत्री बीरबल को बहुत पसंद करता था। बीरबल की बुद्धि के आगे बड़े बड़ों की भी कुछ नहीं चल पाती थी। जो बादशाह अकबर थे, वो एक मुग़ल शासक थे और वह अपने मंत्री बीरबल को सभी मंत्रियों से अधिक पसंद किया करते थे, क्योंकि बीरबल बहुत ही बुद्धिमान था। और इसी कारण कुछ दरबारी बीरबल से जलते थे। वे बीरबल को मुसीबत में फंसाने के तरीके सोचते रहते थे। अकबर के खास दरबारी ख्वाजा सरा को अपनी विद्या और बुद्धि पर बहुत अभिमान था। तो अकबर के दरबार में एक अन्य दरबारी थे ख्वाजा सरा। वह बहुत ही अभिमानी थे, उन्हें अपनी बुद्धि पर बहुत घमंड था। बीरबल को तो वे अपने सामने निरा बालक और मूर्ख समझते थे। जो ख्वाजा सरा थे, वह बीरबल को अपने सामने एक छोटा बेवकूफ़ बच्चे के समान मानते थे, लेकिन अपने ही मानने से तो कुछ होता नहीं है। दरबार में बीरबल की ही तूती बोलती और ख्वाजा साहब की बात ऐसी लगती थी जैसे नक्कार खाने में तूती की आवाज़। बच्चों, तूती बोलने का मतलब है प्रभाव होना। पूरे दरबार में बीरबल की बातों का ही प्रभाव होता था और ख्वाजा सरा की साहब की बात का तो इस तरह होता था जैसे कि जिस बात पर कोई ध्यान ही ना दिया जाए। ख्वाजा साहब की चलती तो वे बीरबल को हिंदुस्तान से निकलवा देते, लेकिन निकलवाते कैसे, क्योंकि उनकी चलती ही नहीं थी, तो इसलिए वो निकलवा नहीं पाते थे। एक दिन ख्वाजा ने बीरबल को मूर्ख साबित करने के लिए बहुत सोच विचार कर कुछ मुश्किल प्रश्न सोच लिए। उन्हें विश्वास था कि बादशाह के उन प्रश्नों को सुनकर बीरबल के छक्के छूट जाएंगे और वह लाख कोशिश करके भी संतोषजनक उत्तर नहीं दे पाएगा। फिर बादशाह मान लेगा कि ख्वाजा सरा के आगे बीरबल कुछ नहीं है। तो अब क्या हुआ, ख्वाजा सरा ने बीरबल को दरबार में नीचा दिखाने के लिए बादशाह के सामने कुछ सवाल सोच लिए ताकि अकबर जो है वो बीरबल को कुछ ना समझे और ख्वाजा सरा की ही तारीफ़ करे और उसे ही ज़्यादा, उस पर ही ज़्यादा ध्यान दे और उसे ही बहुत पसंद करे। अब आगे ख्वाजा साहब अचकन पगड़ी पहनकर दाढ़ी सहलाते हुए अकबर के पास पहुंचे और सिर झुकाकर बोले, बीरबल बड़ा बुद्धिमान बनता है, आप भी उसकी लंबी चौड़ी बातों के धोखे में आ जाते हैं। मैं चाहता हूँ कि आप मेरे तीन सवालों के जवाब पूछकर उसके दिमाग की गहराई नाप लें, उस नकली अक्ल बहादुर की कलई खुल जाएगी। अब क्या था बच्चों, ख्वाजा साहब ने अकबर से कहा कि बीरबल जो है वो बहुत बुद्धिमान बनता है अपने आप में। मैं चाहता हूँ कि आप ये जो तीन सवाल मैंने बनाए हैं उन्हें पूछें, इससे जो बीरबल नकली अक्ल लगाता है उसका भेद खुल जाएगा। ख्वाजा के अनुरोध करने पर अकबर ने बीरबल को बुलाया और उनसे कहा, बीरबल, परम ज्ञानी ख्वाजा साहब तुमसे तीन प्रश्न पूछना चाहते हैं, क्या तुम उनके उत्तर दे सकोगे?
तो बीरबल ने क्या कहा? जहाँ पना ज़रूर दूँगा, खुशी से पूछें। ख्वाजा साहब ने अपने तीनों सवाल लिखकर बादशाह को दे दिए। अकबर ने बीरबल से ख्वाजा का पहला प्रश्न पूछा, संसार का केंद्र कहाँ है? तो बीरबल ने जवाब दिया, बीरबल ने तुरंत ज़मीन पर अपनी छड़ी गाड़कर उत्तर दिया, यही स्थान चारों ओर से दुनिया के बीचों बीच पड़ता है। यदि ख्वाजा साहब को विश्वास ना हो तो वो फीते से सारी दुनिया को नाप कर दिखा दें कि मेरी बात गलत है। तो अब क्या था बच्चों, बीरबल ने बोला कि जहाँ पर वो खड़े हैं वहीं पर उन्होंने छड़ी गाड़ कर बोला कि यही स्थान दुनिया के बीचों बीच पड़ता है, सेंटर पॉइंट है, केंद्र बिंदु। तो अगर ख्वाजा साहब को मेरी बात पर विश्वास नहीं है तो वो फीते से उसे नाप सकते हैं और देख सकते हैं कि मैं गलत हूँ या सही। पर ख्वाजा साहब यहाँ पर कुछ नहीं बोल सके क्योंकि दुनिया को फीते से नापना बहुत मुश्किल काम है। अकबर ने दूसरा प्रश्न किया, आकाश में कितने तारे हैं? तो बीरबल ने एक भेड़ मंगवा कर कहा, इस भेड़ के शरीर में जितने बाल हैं उतने ही तारे आसमान में हैं। ख्वाजा साहब को इसमें संदेह हो तो वे बालों को गिनकर तारों की संख्या से तुलना कर लें। अब क्या था, बीरबल ने बहुत ही बुद्धिमानी से उत्तर दिया कि जितने बाल इस भेड़ के शरीर में हैं उतने ही तारे आसमान में हैं। अगर ख्वाजा साहब को मेरी बात पर विश्वास नहीं है तो वे स्वयं उन्हें गिनकर उनकी तुलना कर सकते हैं। अब अकबर ने तीसरा सवाल किया, संसार की आबादी कितनी है, मतलब संसार में कितने लोग रहते हैं। बीरबल ने कहा, जहाँ पनाह, संसार की आबादी पल पल पर घटती बढ़ती रहती है क्योंकि हर पल लोगों का जीना मरना लगा ही रहता है। इसीलिए यदि लोगों को एक जगह इकट्ठा किया जाए तभी उनको गिनकर ठीक ठीक संख्या बताई जा सकती है। यहाँ भी बीरबल ने बुद्धिमानी से उत्तर दिया कि इस संसार में लोगों का जीना मरना लगा रहता है तो लोग घटते बढ़ते रहते हैं। इस वजह से अगर ख्वाजा साहब लोगों को एक जगह पर इकट्ठा कर दें सभी लोगों को तो मैं उनको गिनकर बता सकता हूँ। तो यहाँ भी ख्वाजा साहब कुछ नहीं बोल पाए। बादशाह तो बीरबल के उत्तरों से संतुष्ट हो गया, लेकिन ख्वाजा साहब नाक भौं सिकोड़ कर बोले, ऐसे गोलमाल जवाबों से काम नहीं चलेगा जनाब। तो इस पर बीरबल बोले, ऐसे सवालों के ऐसे ही जवाब होते हैं, पहले मेरे जवाबों को गलत साबित कीजिए तब आगे बढ़िए। ख्वाजा साहब से फिर कुछ बोलते नहीं बना क्योंकि ख्वाजा साहब के पास इनका कोई उत्तर था ही नहीं। तो थी ना कहानी मज़ेदार बच्चों। तो बच्चों अब हम इस पाठ के शब्दार्थ और प्रश्नोत्तर देख लेते हैं। शब्दार्थ में पहला है संदेह मतलब शक, नक्कार खाना मतलब वह स्थान जहाँ नगाड़े बजते हैं, मूर्ख, मूर्ख मीन्स बेवकूफ़, कलई, कलई मतलब भेद। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला है, ख्वाजा सरा के तीनों सवालों का क्या कोई और जवाब हो सकता है? अपने मन से सोचकर लिखें। अब देखिए यहाँ मैंने कुछ उत्तर लिखे हैं।
ख्वाजा सरा का पहला सवाल था, संसार का केंद्र कहाँ है? इसका दूसरा जवाब हो सकता है, जिस स्थान पर मेरा घर है वही संसार का केंद्र है। उनका दूसरा सवाल था, आकाश में कितने तारे हैं? इसका दूसरा जवाब हो सकता है, आकाश में उतने ही तारे हैं जितने इस पृथ्वी पर पेड़ पौधे हैं। उनका तीसरा सवाल था, संसार की आबादी कितनी है? इसका दूसरा जवाब हो सकता है, ख्वाजा साहब पहले संसार के सभी लोगों को इकट्ठा करें, फिर हम गिनकर आबादी बता देंगे। दूसरा क्वेश्चन है, अगर तुम ख्वाजी सरा के जगह पर होते तो बीरबल को हराने के लिए कौन से सवाल पूछते? उत्तर है, अगर मैं ख्वाजा सरा की जगह पर होता तो बीरबल को हराने के लिए निम्नलिखित सवाल पूछता। यहाँ पर कुछ प्रश्न मैंने लिख दिए हैं। पहला है, कुत्ते की दुम सीधी क्यों नहीं होती? और दूसरा है, संसार में सबसे पहले कौन आया, मुर्गी या फिर अंडा? अब तीसरा प्रश्न है, ख्वाजा सरा का बस चलता तो वे बीरबल को हिंदुस्तान से निकाल देते। अगर तुम्हारा बस चले तो तुम कौन कौन सी इच्छाएं पूरी करना चाहोगे? इसमें उत्तर है, मैं अपने देश से गरीबी, बेरोजगारी, बाल मजदूरी, भुखमरी को मिटाकर उसे प्रगतिशील भारत बनाऊंगा। ओके बच्चों, thank you.